Bob the Builder. करके दिखाएंगे। Bob the Builder. हाँ भाई हाँ। Bob the Builder. करके दिखाएंगे। Bob the Builder. हाँ भाई हाँ। Bob the Builder. करके दिखाएंगे। Bob the Builder. हाँ भाई।
Hey guys, welcome to my channel. आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं ranch simulator. और भाई जैसे कि आपको याद होगा, हमने लास्ट एपिसोड में अपने लिए ना एक तो मेल बैल ले आए थे और एक बकरी भी ले आए थे मेल, जिससे ना भाई आपस में मैटिंग करके हमें और भी ज्यादा बच्चे दे दें। उससे ना ये होगा कि हमारा जो डेयरी फार्म है ना चल पड़ेगा और बहुत सारा हम दूध का उत्पादन करेंगे और चीज मेकिंग करेंगे और भाई बहुत ज्यादा पैसा कमा लेंगे। तो थोड़ा बहुत भाई मैंने ऑफलाइन खेल के ना यहाँ पे अच्छा खासा चीज बना के रेडी कर दिया है। आज बस मुझे इसको बेचना है, क्योंकि आज भाई मैं बनाने वाला हूँ अपने लिए बहुत तगड़ा BARN HOUSE, जिसका ब्लूप्रिंट ना मैंने ऑलरेडी बना के रख दिया है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो कुछ लोग बोल रहे होंगे भाई तुमने ऑफलाइन खेल के ब्लूप्रिंट क्यों बनाया। तो सही बताऊं ना भाई, मैं ऐसे ही प्रैक्टिस कर रहा था और गलती से भाई इतना ज्यादा परफेक्ट मेरे पे ब्लूप्रिंट बन गया, तो भाई मेरा मन नहीं कर रहा था मैं इसको तोड़ दूं। और जिन भाइयों को पता नहीं ना ब्लूप्रिंट कैसे बनाते हैं, मैं उनको एक बार बना के दिखा देता हूँ। जैसे भाई मुझे जाना है सबसे पहले अपने डायरी के सेक्शन में, फिर जाना भाई मुझे BARN HOUSE के अंदर। और ये भाई हमारे पास तीन चीजें जिससे हम एक परफेक्ट BARN HOUSE बना सकते हैं। सबसे पहले भाई हमें लेना पड़ता है बैक सेक्शन, उसको हमें लगाना पड़ता है ऐसे। उसके बाद हमें लेना पड़ता है एक मिडल सेक्शन, उसके बाद हमें लेना पड़ता है एक फ्रंट सेक्शन, और ये BARN HOUSE बनके रेडी हो जाता है। बाकी थोड़ा थोड़ा ब्लूप्रिंट और हम लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने ये फेंसिंग का लगाया है, गेट का लगा सकते हैं, और भी बहुत कुछ है। फिलहाल तो भाई आप लोग समझ गए होंगे, तो मैं इसको तोड़ देता हूँ। वैसे भाई मुझे पता है, आप सबको पता ही होगा कि ब्लूप्रिंट कैसे बनाते हैं। बाकी भाई हमारा ये चिकन हाउस है कितना ज्यादा सही लग रहा है। और इसके साइड में ना भाई मैंने थोड़ी बहुत लकड़ियां काट के रख दी थी, क्योंकि आज भाई इस वाले BARN HOUSE के अंदर बहुत ज्यादा लकड़ियां लगने वाली है। और मैं ना आपको अपना बैलेंस बता देता हूँ, मेरे पास है तीन सौ सैंतीस डॉलर और दो हजार डॉलर का भाई मेरे ऊपर लोन भी है, क्योंकि आपको याद होगा लास्ट एपिसोड में मैंने पच्चीस सौ डॉलर का बैंक से लोन लिया था, क्योंकि मुझे पैसे की जरूरत पड़ गई थी भाई बैल को लेने में और बकरी को खरीदने में। साथ ही भाई मैंने ना ये वाली गाड़ी भी खरीदी थी, आपको याद होगा। और इसके अंदर ना भाई थोड़ा बहुत सामान भी पड़ा हुआ है। तो सबसे पहले तो भाई मैं ना इसको अनलोड कर देता हूँ, यही कर देते हैं। इसके अंदर फ्यूल है ना, तो फ्यूल का काम आ, गाड़ी के अंदर फ्यूल डाल देते हैं। फ्यूल हो चुका है गाड़ी के अंदर फुल। बाकी ये हमारी बोर्ड कटर मशीन है, इनको मैं यही लगा देता हूँ। और मेरे ना गाय ने एक बच्चा भी दे दिया है, मैं आपको बताना भूल गया। ये देखो व्हाइट कलर का बछड़ा टाइप है और बहुत जल्दी भाई ये भी देने वाली है बच्चा, क्योंकि ये भी प्रेग्नेंट है। और मेरे एक चीज समझ नहीं आ रही भाई, फेंसिंग के पार ये वाली गाय प्रेग्नेंट कैसे हो गई? छोड़ो भाई, हमारे सिलेबस के बाहर है। और बकरी का भी बच्चा हो चुका है, नन्हे मुन्ने कितने ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। और मैं सोच रहा हूँ अपने ना चीज को भर भर के आज बेच आऊँ। सबसे पहले ना भाई मैं ऐसा करता हूँ, अपने पिग को भी देख लेता हूँ, क्योंकि आपको याद होगा लास्ट एपिसोड में मैंने अपने लिए एक पिग भी खरीदा था और ये भाई खा खा के इतना ज्यादा बड़ा हो गया है, तो इसको भी मुझे मार के बेचना है, जिससे भाई मुझे तगड़ा प्रॉफिट हो जाएगा। तो सबसे पहले तो भाई इसको ना मैं लोड कर लेता हूँ और ले जाने वाला हूँ। यार ये इतना ज्यादा भारी हो गया भाई, इसको चला भी नहीं जा रहा है। तो मैं ना भाई इसको लाने की बजाय अपनी गाड़ी को ही इसके पास ले चलता हूँ। और आपको ना भाई याद आ रहा होगा कि मैंने लास्ट एपिसोड में सेम यही किया था, एक पिग को ले गया था अपनी गाड़ी में भर के और उसको मार के मैंने बेच दिया था। तो भाई अब क्या करें, मतलब इस गेम का कॉन्सेप्ट ये है कि जानवर पाल के उनको बेचो या फिर तुम कुछ भी प्रोडक्शन करो, पैसा कमाओ, तभी भाई हम इस गेम के अंदर कुछ कर सकते हैं। फिलहाल तो भाई मैं सीधा जा रहा हूँ हार्डवेयर स्टोर जाऊँ या फिर एक बार ना मैं अपनी ऑयल ड्रिलिंग मशीन भी देख ही लेता हूँ, इसके अंदर कितना ज़्यादा पैसा जमा हो चुका है। और मुझे देखना है इसके अंदर एक सौ उनतीस लीटर तेल, भाई इतना ही दूसरी वाली मशीन के अंदर भी होगा। मतलब भाई मेरी तो चांदी चांदी हो चुकी है। और मैं ना अपने पिक को यहाँ पे नहीं बेचने वाला, मैं इसको बेचूंगा बर्गर शॉप पे जाके। लेकिन पहले ना भाई मैं यहाँ से अपने लिए कुछ कूलर्स भी खरीद लेता हूँ, क्योंकि मुझे अपने चीज़ को भरने के लिए ना भाई कूलर की जरूरत पड़ने वाली है। तो दो तीन आ, इतना पैसा आएगा भाई मेरे पास, ठीक है। तीन कूलर आई थिंक काफ़ी होंगे, तो मैं इनको ऐड टू कार्ट करके परचेस कर लेता हूँ। ऑल राइट, और अपनी ना गाड़ी के अंदर ही इनको जमा देता हूँ। भाई पिक के बाद भी थोड़ी बहुत जगह बच रही है ना, हाँ ठीक है जगह बच रही है, कोई नहीं। तो ठीक है भाई तीनों के तीनों कूलर तो आ चुके हैं। पिग भी देखो भाई कितना ज़्यादा इसके अंदर फंसा हुआ है, लेकिन कोई नहीं भाई, हमें इसके ऊपर ध्यान नहीं देना, हमें अपने काम को करते रहना है। अभी मैं ऑयल नहीं बेच रहा, ऑयल को मैं बेच दूँ या फिर यार इधर दो वो पड़े तो हैं यार, मैं इस ऑयल को बेच ही दूँ क्या? नहीं नहीं छोड़ो, मैं बाद में बेच दूंगा। फिलहाल तो अपने रेंज पे मैं वापस लौट जाता हूँ, क्योंकि मुझे भाई चीज़ भर भर के ले जाने हैं अपने बर्गर शॉप पे बेचने के लिए। पहाड़ी से उतरते टाइम गाड़ी का बैलेंस थोड़ा डिसबैलेंस हो जाता है। बाकी ओ रुक जाए यार, ये कुआं भी मुझे यहाँ से हटाना पड़ेगा, ये ना स्पीड ब्रेकर का काम करता है। बाकी यहाँ से मैं कूलर ले लेता हूँ और कम से कम मेरे पास ना तीस चीज़ है, तो दो कूलर की ज़रूरत पड़ने वाली है। सबसे पहले भाई मैं इनको रखना शुरू कर देता हूँ। और एक सेकेंड पहले ना भाई मुझे ये बाहर निकालने पड़ेंगे, ठीक है। सारे के सारे चीज़ को मैं बाहर निकाल लेता हूँ और अब मुझे ये कूलर के अंदर डालने हैं कुछ ऐसे बढ़िया। तो सारे के सारे चीज़ मैं एक साथ निकाल ही लेता हूँ पहले बाहर, क्योंकि भाई एक एक करके मैं निकाल रहा हूँ ना तो काम ज़्यादा बढ़ रहा है। ये तीन चार पाँच छः बहुत ज़्यादा चीज़ है भाई, बहुत ज़्यादा चीज़ बना ली है तुम्हारे भाई ने। और कुछ ना उसके अंदर कुक भी हुए पड़े हैं, एक बार मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, इसको भी मुझे ठंडा होने के लिए रखना है, ये भी ठंडा हो जाएगा थोड़ी बहुत देर में, तो इसको भी हम बेच देंगे। फिलहाल तो चीज़ ही चीज़ देखो भाई कितना ज़्यादा चीज़ है। तो ठीक है, सारा का सारा चीज़ मैं उठा लेता हूँ। पहला वाला कूलर तो भाई फुल हो चुका है, तो अब मुझे दूसरा कूलर चाहिए यार। भाई सही किया मैंने तीन कूलर खरीद लिए, एक कूलर की और ज़रूरत पड़ने वाली है। तो सारा का सारा चीज़ इस वाले कूलर में तो आराम से आ जाएगा, क्योंकि एक कूलर की कैपेसिटी ना भाई चौबीस की होती है। इसके अंदर हम चौबीस मीट के पीसेस या फिर हम चीज़ के पीसेस रख सकते हैं। तो ठीक है भाई, यहाँ का तो काम खत्म हो चुका है, अब बस मुझे जाना है इन चीज़ों को बेचने के लिए। तो ठीक है भाई, सब कुछ लोड हो चुका है, तो सीधे चलते हैं अब हार्डवेयर स्टोर ही चलते हैं भाई, और तो कहीं नहीं जाना। और वहाँ से ना भाई मैं अपने लिए एक ट्रॉली भी खरीद के लाऊंगा, क्योंकि आज ना भाई मुझे ज़रूरत पड़ने वाली है ट्रॉली की। और मेरे पास पैसा है फोर्टी नाइन डॉलर। यार मैं ना अपनी गाड़ी को भी मॉडिफाइड कराना चाहता हूँ, क्योंकि उससे ना भाई इसकी लोड कैपेसिटी काफ़ी बढ़ जाएगी, इसके अंदर हम ज़्यादा सामान रख पाएंगे, इसकी छत पे भी हम सामान रख पाएंगे। फिर फिलहाल तो भाई मैं अपनी गाड़ी को ना कुछ ऐसे खड़ा कर देता हूँ, कुछ ऐसे, ठीक है। और पिक को उतार के यहाँ पे ले आता हूँ भाई, आजा। और बंदूक यार रिलोड नहीं मिलती भाई इस गेम के अंदर कभी भी, तो रिलोड करनी पड़ेगी गन मुझे पहले तो। ठीक है बंदूक रिलोड हो चुकी है। और ये पिग देखो भाई कहाँ फंस चुका है बेचारा। तो पहले तो अबे आजा आजा आजा, क्या कर रहा भाई, एक सेकंड एक सेकंड, आजा आजा आजा। नहीं यार ये गाड़ी में फंस चुका है, मुझे गाड़ी हटानी पड़ेगी पहले यहाँ से। तो गाड़ी को ना थोड़ा सा साइड में कर देते हैं कुछ ऐसे बढ़िया, और पिग को थोड़ा सा हम आगे ले चलते हैं। आजा भाई आजा आजा आजा, बस बस बस। अरे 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 भाई कहाँ जा रहा भाग के, एक सेकंड, आजा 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 और निकल भाई। इसका मैंने काम ख़त्म कर दिया। अब मुझे इसके मीट के पीसेस निकालने हैं। और देखो भाई कितने ज़्यादा मीट के पीसेस हैं। और ये देखो भाई मेरे ऊपर भेड़िए ने हमला कर दिया, तू भी जा यार, वाइल्ड मीट भी भेज देंगे लगे हाथ। बढ़िया भाई बढ़िया बढ़िया काम हो रहा है। तो सारा का सारा वाइल्ड मीट भी इसके ऊपर रख देते हैं, मीट और अपने ना चीज़ को भी रख ही देता हूँ यहाँ पे, सारा का सारा चीज़ आ जाएगा। और पिग के पीसेस को भी भाई मैं इसी के ऊपर रख देता हूँ, एक भी पीस मेरा बचना नहीं चाहिए। सारा का सारा मीट आ गया ना इसके ऊपर, हाँ ठीक है आ चुका है, एक आध पीस रह रहा है, इसको भी रख देता हूँ। ऑल राइट, अब देख लेते हैं भाई प्राइस क्या चल रहा है। और आज ना भाई पोर्क का प्राइस चल रहा है वन पॉइंट सेवन इंटू, मतलब भाई मुझे वन पॉइंट सेवन गुना ज़्यादा पैसा मिलेगा। और मेरा टोटल है साढ़े तीन हज़ार डॉलर का। ओ तेरी भाई, मैं तो दो तीन हज़ार ही समझ रहा था, लेकिन साढ़े तीन हज़ार भाई। तो ठीक है भाई ढेर सारा पैसा जमा हो चुका है। तो सीधा अब हार्डवेयर स्टोर में निकल पड़ता हूँ। मुझे ना भाई थोड़ा बहुत सामान और खरीदना है। मैं ना भाई अपने लिए एक ट्रॉली खरीदने वाला हूँ, क्योंकि ट्रॉली अगर मेरे पास होगी ना तो भाई सामान को लाने ले जाने में थोड़ी मदद हो जाएगी। या फिर अभी ट्रॉली में ना खरीदूँ, चलो कोई नहीं भाई, वो तो मैं उधर जाके डिसाइड करूंगा कि ट्रॉली की प्राइस कितनी है। अगर भाई मेरे बजट में हुई ना तो मैं मस्त सी सबसे बड़ी ट्रॉली खरीदने वाला हूँ इस गेम की। तो जल्दी से भाई हम ट्रॉली का प्राइस देख लेते हैं। और ट्रॉली का प्राइस है भाई इक्कीस सौ डॉलर, मतलब भाई ये मेरे बजट के बाहर जा चुकी है। या फिर भाई मैं इसको खरीद लूँ, क्योंकि मुझे इसके अलावा प्लैंक्स खरीदने हैं। तो ठीक है यार, एड टू कार्ट कर ही लेते हैं। अभी तो ऑयल बेचना बाकी है, ऑयल बेच के ना ठीक ठाक सा पैसा आ जाएगा, तो टेंशन नहीं है। जल्दी से मैं चेकआउट कर लेता हूँ। ट्रॉली हो चुकी है ना, अब बारी है भाई प्लैंक्स की। तो मुझे प्लैंक्स पाँच सौ डॉलर के मैं प्लैंक्स ऐड कर लेता हूँ। पाँच सौ नहीं चलो सात सौ डॉलर के ऐड कर लेता हूँ। एक ना फ्यूल कैन भी खरीदूँ क्या? नहीं नहीं, फ्यूल कैन की तो अभी क्या ही जरूरत पड़ रही है। बाकी ये सब तो भाई मीट फैक्ट्री जब मैं बनाऊंगा तब काम आएगा। स्लीपिंग बैग, चलो एक स्लीपिंग बैग भी ले लेता हूँ भाई, ये काम आ जाएगा। इसके अलावा ये सब कुछ है। ढाई सौ डॉलर का एक ऑयल बैरल, हाँ यार ये ले लेता हूँ। लेकिन यार मेरा ना बजट भाई बाहर हो चुका है, तो मुझे ना वुडन प्लैंक्स थोड़े से कम करने पड़ेंगे I think. ठीक है ठीक है ठीक है, एक मैंने स्टैक कम कर लिया। बाकी ये देखो भाई यहाँ पे क्या ही हालत हो रखी है। तो ठीक है, सारा का सारा सामान भाई इसके अंदर लोड करना तो बच्चों का खेल है, क्योंकि स्पेस देख सकते हो भाई कितना ज्यादा हमारी ट्रॉली के अंदर। तो ठीक है भाई, सारे के सारे लकड़ी के फट्टे मैं फटाफट से इसके अंदर लोड कर देता हूँ। और लोडिंग अनलोडिंग भाई मेरे को अच्छा नहीं लगता, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा दिमाग लगा के, दिमाग नहीं थोड़ी मेहनत लग जाती है भाई चीज़ों को जमाने में। तो लड़ गई, सारा का सारा सामान आ चुका है भाई। ये देखो सारा का सारा सामान मैंने जमा दिया, कितना ज़्यादा भाई अच्छा लग रहा है सिस्टमेटिक। और ये मेरा स्लीपिंग बैग, इसको भी मैं रख ही देता हूँ भाई, ये ना काम आता जाता है गेम को सेव करने में। फिलहाल तो ये मेरा ऑयल बैरल है ना, इसकी जगह है क्या भाई मेरे यहाँ पे? ठीक है, इस लकड़ी के ऊपर ही मैं रख देता हूँ। अब बारी है भाई इसको अटैच करने की मेरी गाड़ी से। और सही बताऊँ ना भाई, इस गाड़ी के अंदर इतनी ज़्यादा पावर है, इस ट्रॉली की ना ये रेल बना देगी, इतनी ज़्यादा स्पीड से लेके जाने वाली है। तो ठीक है, इसको मैं इससे अटैच कर लेता हूँ। अटैच हो चुकी है भाई, बढ़िया। ये ट्रॉली तो यार कितनी ज़्यादा शानदार लग रही है भाई, मुझे नहीं लगा था मैं इतनी जल्दी इस वाली ट्रॉली को खरीद लूँगा, लेकिन फाइनली भाई हमने ये खरीद लिया है। तो ठीक है, मैं निकल पड़ता हूँ इसको लेके अपने रैंच पे निकलूँ या फिर यार मेरे पास पैसा कितना बचा है, मेरे पास दस डॉलर बचे हैं सिर्फ। ठीक है भाई, अपना ऑयल बेचने का टाइम आ चुका, मतलब भाई ऑयल बेच के बहुत ज़्यादा तगड़ा प्रॉफिट कमाएंगे अभी हम, क्योंकि दो ढाई हज़ार तो भाई कहीं नहीं गए, इतना ज़्यादा ऑयल मैंने इकट्ठा करके रखा हुआ है। दो ढाई हज़ार तो भाई मैं कम ही बोल रहा हूँ, कम से कम तीन साढ़े तीन हज़ार आराम से मिल जाएंगे। फिलहाल तो भाई सारा का सारा सामान लेके ना ट्रॉली को ही मैं खिला के आ जाता हूँ, क्योंकि ट्रॉली का काम खत्म हो चुका है, इससे ज़्यादा ट्रॉली का अब काम नहीं है। बार्न हाउस के पास मैं इसको छोड़ देता हूँ, क्योंकि सारी की सारी वुड ना भाई अपने बार्न हाउस के अंदर लगने वाली है, क्योंकि बार्न हाउस ना इतना ज़्यादा हमने बड़ा बना दिया है, आप देख सकते हो। इसको ना मैं लगा देता हूँ, इसके ना बिल्कुल बाजू में खड़ा कर देता हूँ यहाँ पे कुछ ऐसे, ठीक है। कूलर्स को भी भाई नीचे रख देता हूँ, इनका अब काम नहीं है। और ऑयल के बैरल को रख लेता हूँ अपने साथ और अपनी गाड़ी को ले चलते हैं सीधा हम ऑयल ड्रिलिंग साइड पे ले चलते हैं। गाड़ी के अंदर ना भाई थोड़ा सा फ्यूल भी कम हो गया है, लेकिन कोई नहीं भाई, एक जेरी can ना मैंने ऑयल वाली साइड पे रखी हुई है, वहाँ पे अपनी गाड़ी में मैं फ्यूल डाल लूंगा। और ये देखो भाई गाड़ी चलाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत, क्योंकि गाड़ी इतनी ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है स्पीड के अंदर, क्या बताऊँ। फिलहाल तो यहीं पे पहली मेरी ऑयल ड्रिलिंग साइट है, लेकिन यार एक कैन से क्या ही होगा भाई, मुझे सारी की सारी इकट्ठी करके लानी पड़ेंगी। तो कोई नहीं भाई, फिलहाल तो एक को ही लेके चल लेते हैं। और सबसे ज़्यादा मेन काम भाई मैं जेरी कैन के लिए आया था यहाँ पे, क्योंकि भाई मेरी गाड़ी के अंदर हो चुका है फ्यूल बहुत ज़्यादा कम। तो पहले गाड़ी के अंदर फ्यूल डाल लेते हैं और I think full हो चुकी है गाड़ी, ठीक है। और ये वाली जेरी कैन कैसे उलट पलट गई भाई, इसके अंदर लगा देता हूँ। और इसके अंदर जमा हो चुका है वन थर्टी नाइन लीटर तेल। तो ठीक है, पहले मैं ऐसा करता हूँ पचास लीटर तो ले ही चलता हूँ अपने साथ, ओके। और अब भाई सीधा हम जाने वाले हैं जनरल स्टोर, क्योंकि भाई वहाँ जाके सारा का सारा तेल बेच कर मैं तगड़ा प्रॉफिट होने वाला है। और यहाँ पे भाई मेरे कितने बैरल रखे हुए एक बार मैं देख लेता हूँ, एक दो बैरल यहाँ पे रखे हुए हैं, ठीक है। एक स्लीपिंग बैग भी रखा हुआ है, इसके अंदर सारा का सारा तेल आ जाएगा क्या यहाँ का? आ तो जाना चाहिए नहीं यार, थर्टी एट लीटर अभी भी रह गया इसके अंदर, लेकिन कोई नहीं भाई, तीन पूरे भर चुके हैं। मतलब भाई ये ना डेढ़ सौ लीटर तेल है, यानी कि पंद्रह सौ डॉलर का माल है। और भाई तीन हज़ार तो नहीं हो पाएंगे, मैं <laughs> ज़्यादा बोल गया था पहले। और अब बारी है भाई इस तेल को बेचने की, तो ठीक है मुझे पंद्रह सौ डॉलर मिलने वाले हैं, मुझे पता है। तो सारा का सारा तेल हम बेच देते हैं, ठीक है। पंद्रह सौ डॉलर हो चुके हैं। और मुझे कुछ खरीदना है क्या भाई यहाँ से, एक बार मैं देख लेता हूँ, कुछ खरीदने लायक आइटम अगर मुझे दिखा तो मैं खरीद लूंगा। इधर तो नहीं है यार, कोई भी चीज़ मेरे को नहीं लग रही कि मुझे खरीदनी चाहिए, क्योंकि अभी पैसा मैं बचा रहा हूँ, बाद में भाई हम सारा का सारा पैसा उड़ा देंगे अपने जानवरों के ऊपर, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा जानवर खरीदने वाला हूँ। और ऑटोमेटिक फीडर और विंड मिल के अंदर भी भाई बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता है, आपको पता ही होगा। बाकी इसके अंदर ना अभी भी एक बैरल तो भर ही जाएगा। और इसको तो भाई मैं पैदल ही बेच के आ जाता हूँ, क्योंकि इतनी बड़ी गाड़ी भाई बार बार मोड़ने में ना दिक्कत आती है, तो पैदल थोड़ा बहुत चलना चाहिए, कोई नहीं। और इसके मुझे मिल जाएंगे तीन सौ नब्बे डॉलर। टोटल हो चुके हैं मेरे पास उन्नीस सौ डॉलर, जो कि ठीक ठाक अमाउंट है। उन्नीस सौ डॉलर में तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने एक ट्रॉली खरीद ली है, तो अब ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। और अब ऐसा करता हूँ भाई दो खाली पीपे ले जाता हूँ, और जो दूसरी वाली साइट है ना वहां से भी सारा का सारा तेल मैं एक बार में बेच के फ्री हो ही जाता हूँ, वरना भाई मेरे को ना बार बार परेशान होना पड़ेगा, आना पड़ेगा, जाना पड़ेगा ऑयल के चक्कर में।
एक बार में ही फ्री हो लेते हैं, कलेश काट देते हैं ऑयल का। यार मैं ना कभी कभी भाई अपनी छोटी वाली गाड़ी को मिस करता हूँ, क्योंकि यार वो ना ऐसी जगहों पे चलने में ज़्यादा बढ़िया थी, कहीं से भी मोड़ दो, कहीं से भी ले जाओ, इस काम के लिए भाई वही परफेक्ट थी। लेकिन अब क्या कर सकते हैं भाई, हमने उसको भेज दिया है। अगर मेरे पास वीडियो के एंड में पैसे बचे ना भाई, मैं फिर से उसको खरीदने वाला हूँ, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ आठ सौ डॉलर की आती है। और फिलहाल ना भाई रास्ते में मैं अपनी इस वाली गाड़ी को भी मॉडिफाइड कराई लेता हूँ, सौ डॉलर लगने वाले हैं इसके अंदर, और उससे ना भाई इसकी कैपेसिटी वगैरह बढ़ जाएगी, तो मैं सौ डॉलर का तो इन्वेस्टमेंट कर ही सकता हूँ इसके ऊपर। ठीक है भाई, अब देखो ऊपर भी हम सामान रख सकते हैं, और लाइटें वगैरह भी भाई इसके अंदर ज़्यादा लग चुकी है। लाइटें कैसे ऑन होती है भाई, लाइटें ऑन करके देख लेते हैं। यार ऊपर वाली लाइटें क्यों नहीं ऑन हो रही? ऊपर वाली लाइटें ऑन करने के लिए शायद कोई और बटन मुझे दबाना पड़ेगा, लेकिन छोड़ो भाई अभी टाइम वेस्ट नहीं करते, हमें बहुत ज़्यादा काम करना है। अभी तो भाई BARN HOUSE हमारा रेडी भी नहीं हुआ। और सामने देखो भाई, भाई गाड़ी चलाते चलाते फायर करने का ऑप्शन आना चाहिए इस गेम के अंदर, फिर तो भाई मैं सारे के सारे हिरन लिटा डालूंगा इस गेम के अंदर, बहुत तगड़ा प्रो हंटर बन जाऊंगा। हंटर नहीं भाई शिकारी। बाकी ठीक है, लास्ट के दो पीपे भी हम बेच देते हैं ऑयल के, और इनको बेच के भी मुझे लगभग हजार डॉलर तो मिल ही जाने चाहिए। सेल सेल ठीक है, सत्ताईस सौ बीस मतलब लगभग तीन हजार हो चुके हैं। साढ़े तीन तो नहीं हुए भाई, मैं ज्यादा बोल गया था, एक्साइट हो गए। लेकिन भाई लगभग ना हम ढाई हजार डॉलर खर्च कर चुके हैं अपनी ट्रॉली के ऊपर और लकड़ी के फट्टों के ऊपर। उनको भाई अगर इंक्लूड करें तो साढ़े चार हजार के आसपास हमने पैसा कमा लिया। साढ़े चार नहीं भाई, लगभग पाँच हजार। बाकी ठीक है, यहाँ का काम खत्म हो चुका है, पैसा हमने कमा लिया। धीरे धीरे ये ना और ऑयल बना लेगी, तब तक हम अपने रेंच पे जाके बाकी काम निपटा लेते हैं। अब ना बस मुझे कुछ नहीं करना भाई, मुझे अपना पिग का BARN HOUSE बनाना है और उसके अंदर भाई मुझे ढेर सारे पिग्स लेके आने हैं। आ, मैं खरीदूंगा ज़्यादा नहीं, मैं सिर्फ एक मेल या एक फीमेल पिग ही खरीदने वाला हूँ, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा महंगे आते हैं पिग्स। तीन सौ तीन सौ डॉलर के अगर मैं चार पिग्स ले ली तो भाई बारह सौ डॉलर चाहिए, और बारह सौ डॉलर अभी मेरा खर्चा करने का मन नहीं कर रहा। फिलहाल तो अपने BARN HOUSE को ना मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। इसको कंप्लीट करना इतना ज़्यादा आसान भी नहीं है भाई, मुश्किल भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सरदर्द वाला काम है। मतलब भाई एक एक पिलर में ना खुद से लकड़ी लगानी पड़ती है, देखो मतलब भाई थोड़ा ना टाइम कंज्यूमिंग है ये, लेकिन कोई नहीं भाई, काम है तो करना ही पड़ेगा। फटाफट से भाई मैं इसको कंप्लीट कर देता हूँ, सारी की सारी लकड़ियाँ इसके अंदर लगा के। तो लेट गाइस काम करते करते हो चुकी है रात, और भाई ये देखो हमारा BARN HOUSE बन के पूरी तरह से रेडी हो चुका है। सारी की सारी लकड़ियां भाई मैंने फेंसिंग में लगा दी, BARN HOUSE भी कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही ज्यादा भाई ये मस्त लग रहा है। लेकिन अभी ना भाई ये पूरा नहीं हुआ है, इसके अंदर अभी गेट लगाना बाकी है और इनके फूड का भी मेरे को अरेंज करना पड़ेगा। तो ठीक है, फूड का मैं अभी कर ही देता हूँ जुगाड़। बाकी यार इनके अंदर ना लाइटें वगैरह भी मुझे लगानी पड़ेंगी, लेकिन कोई नहीं, लाइटें मैं लगा दूंगा। और बाकी भाई जितने भी ये फूड के फीडर है ना मुझे इसी साइड लगाने पड़ेंगे, क्योंकि जो मेरा ऑटोमेटिक फीडर है ना भाई, उसकी रेंज ना भाई इधर ही ज्यादा है, तो मुझे ये इस साइड ही लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो फूड का काम हो चुका, अब, अब बारी है वाटर बॉल की। तो वाटर बॉल भी मैं ऐसा करता हूँ चार लगा देता हूँ, आई थिंक चार तो भाई मोर देन इनफ होंगे। लेकिन ठीक है, मैं इस वाले BARN HOUSE के अंदर सिर्फ और सिर्फ पिक्स ही रखने वाला हूँ, तो इतने आई थिंक काफी होंगे। अब बारी है भाई गेट्स की, तो मुझे गेट भी लगाने पड़ेंगे। और गेट है भाई ये, तो पहला गेट आ जाएगा यहाँ पे, ऑल राइट। दूसरा वाला आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और इनके अंदर लगने वाली वारा वुड और एक मेटल, ठीक है। वुड की तो टेंशन नहीं है, वुड तो है अभी मेरे पास, और मेटल भी है, तो मेटल का भी हम काम कर देंगे। लेकिन यार ये फीडर है ना, इनके अंदर 16-16 वुड लगेगी, तो भाई वुड की अब थोड़ी दिक्कत हो सकती है। मतलब भाई मेरे पास जितनी भी वुड थी ना सारी की सारी अब खत्म होने वाली है। देखो जैसे ही मैंने बनाया ना, इसके अंदर ऑटोमेटिक फूड आ चुका है, जो कि बढ़िया बात है। और गेट वगैरह चलो मैं लगा दूंगा, फिलहाल तो भाई जितने भी ये मेरे फीडर है ना मैं इनको ही बना लेता हूँ। और देखो भाई मुझे बार बार जाके आना पड़ रहा है, मतलब इतनी ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है भाई पिक्स के लिए। तो दो ही काफी होंगे अभी तो, क्योंकि भाई अभी ना मैं सिर्फ दो ही पिक्स लेके आने वाला हूँ। बाकी भाई ये देखो कितना ज्यादा मस्त लग रहा है। इसका जो बड़ा वाला गेट होगा ना उसको मैं अभी थोड़े टाइम के लिए नहीं लगा रहा, उसको मैं बाद में लगा दूंगा, अभी फिलहाल ऐसे ही ठीक है। थोड़ी बहुत ना भाई मुझे ट्यूबलाइट वगैरह भी लानी पड़ेंगी, क्योंकि इसके अंदर ना भाई बहुत ज्यादा अंधेरा हो रखा है और अंधेरे में काम करना भाई मुझे पसंद नहीं है। लेकिन ठीक है मैं अपनी टॉर्च जला लेता हूँ भाई, मैं भूल जाता हूँ मेरे पास टॉर्च भी है। और आई थिंक इतनी लकड़ियाँ काफी होंगी। और इस वाले गेट को लगा देता हूँ। और अब ना वाटर बोल को मैं फिल कर देता हूँ, ठीक है। लेकिन भाई मेरी एक चीज समझ नहीं आ रही, मैं वाटर बोल को बना के करूंगा क्या? इसके अंदर पानी डालने के लिए तो भाई मुझे ऑटोमेटिक विंड मिल बनानी पड़ेगी, और विंड मिल के लिए भाई $1500 चाहिए कम से कम, और मेरे पास है सिर्फ $2720। अब ऐसा करता हूँ भाई, यहाँ पे ना शायद मेटल पड़ा हुआ है, आ, ये पड़ा हुआ ठीक है। इस मेटल के जरिए ना मैं डोर्स का काम भी कंप्लीट कर ही देता हूँ। डोर भी बन जाएंगे ना तो ठीक रहेगा। पहले भाई मैं ये वाला डोर कंप्लीट कर लेता हूँ, ठीक है, और इस वाले डोर को भी मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। ये तो चलो आसानी से बन के तैयार हो चुका है। मेटल को मैं इसके अंदर पटक देता हूँ, और थोड़ी सी वुड की ना मुझे और जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि वो वाला दरवाजा भाई अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो। इसके अंदर अभी भी मुझे यार दो लकड़ियां और लानी है, तो दो लकड़ियां तो चलो यहाँ से मेरे को मिल जाएंगी, ठीक है। इनको लगा देता हूँ। ये वाला भी डोर, अरे यार एक लकड़ी की और जरूरत पड़ गई, मतलब भाई काम देखो कितने ज्यादा बिगड़ रहे हैं, ठीक है। फाइनली भाई ये बन के तैयार हो चुका है। बच्ची कुछ लकड़ियों को तो मैं यही रख देता हूँ कुछ ऐसे, और गेट को खोल लेते हैं। बढ़िया भाई बढ़िया, बहुत ज़्यादा शानदार, बहुत ज़्यादा बढ़िया। इसके अंदर लाइटें वगैरह मैं नहीं लगा रहा भाई, लाइटें मैं बाद में लगाऊंगा, अभी ऐसा ही ठीक है। ये इसको भी बंद कर देते हैं। ट्रॉली को थोड़े टाइम के लिए हम यहीं पटक देते हैं। कूलर्स को भी ट्रॉली के अंदर ही रख देता हूँ मैं कुछ ऐसे, ठीक है। गाड़ी को लेके चलते हैं सीधा भाई टेंट के पास, क्योंकि अब मुझे सो जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा रात हो चुकी है और पैसा अभी भी है ना मेरे पास, तो हम सीधा जाएंगे भाई अब जनरल स्टोर। वहां से मुझे अपने लिए दो पिक्स खरीदने हैं प्यारे प्यारे से। और मेरा डॉगी देखो भाई, सीटी बजाता हूँ एक सेकंड यार, पता नहीं सीटी बजाता हूँ फिर भी ये आता ही नहीं है, कहाँ पे जाके छुप चुका है ये। बाकी गुड मॉर्निंग गाइस, अगला दिन हो चुका है और सबसे पहले भाई मैं जाने वाला हूँ अपने जानवरों को देखने के लिए। ये जानवर भाई इतने ज्यादा मस्त लग रहे हैं। ये एक बछड़ा हो चुका है, दूसरा बछड़ा ये भी हो चुका है। तो मैं सोच रहा हूँ बैल को ना यहाँ से हटा दूँ क्या यार, ये फिर से प्रेग्नेंट कर दी इसने गाय, और ये वाली गाय भी प्रेग्नेंट है, एक बार देख लेता हूँ, ये वाली गाय भी प्रेग्नेंट है। तो ठीक है मैं बैल को ना यहाँ से हटा ही देता हूँ भाई, बैल का काम खत्म हो चुका है।
बैल को मैं यार थोड़े टाइम के लिए और रहने देते हैं गाय के पास। इतने ज़्यादा भाई अभी हम रूड नहीं होते क्योंकि बैल ने काम कर दिया, हम उसको हटा दे फिर अच्छा नहीं लगता। अभी गाय के साथ उसको टाइम स्पेंड करने देते हैं, थोड़ी बहुत देर उसको भी मजे लेने देते हैं। फिलहाल तो हम जाने वाले हैं जनरल स्टोर। अबे यार क्या कर रहा है भाई, जनरल स्टोर चल सीधा। और ये वाली गाड़ी यार मैं पैसे बचाने की कोशिश कर रहा हूँ भाई, क्योंकि मुझे वो छोटी वाली गाड़ी भी खरीदनी है, वो भाई मेरी फेवरेट गाड़ी है, उससे ना सारे के सारे काम आसानी से हो जाते हैं। बाकी मैं आ चुका हूँ यहाँ पे, तो सबसे पहले मुझे खरीदने हैं दो पिक्स। भाई ज़्यादा टाइम पास नहीं करूँगा, मुझे दो पिक्स खरीदने हैं कैसे भी करके, और दो पिक्स तो भाई आराम से आ जाएंगे। तो एक मेल पिग एक female pig add to cart हो चुकी है। इसके अलावा मुझे क्या खरीदना चाहिए, ये वाली मशीन नहीं, नहीं ये वाली मशीन नहीं खरीदनी, मुझे एक मिल्किंग मशीन और खरीदनी थी। ठीक है मैं इसको खरीद लेता हूँ, तेरह सौ पचास का बिल हो चुका है। इसके अलावा मुझे कुछ और भी खरीदना है क्या भाई? मुझे ना भाई कुकर खरीदने थे यार, कुकर मिलेंगे हार्डवेयर स्टोर जाके, हार्डवेयर स्टोर अब मुझे जाना पड़ेगा, तो कुकर चलो वहां से खरीद लेंगे। कुकर का ऑप्शन नहीं है क्या इसके अंदर? नहीं यार कुकर नहीं है। मैं ना एक चीज़ मोल्ड खरीद लेता हूँ, ढाई सौ डॉलर का ये वाला ब्लू मोल्ड खरीद लेते हैं, इससे ना भाई ज़्यादा महंगे बिकेंगे हमारे जो भी चीज़ है। ठीक है, और इनके अलावा तो मुझे मुर्गियाँ नहीं खरीदनी, गाय नहीं खरीदनी। ठीक है, पंद्रह सौ अस्सी भाई बहुत ज़्यादा खर्चा हो चुका है, चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहले तो भाई अपने पिक्स को ना मैं अपनी गाड़ी के अंदर लोड कर देता हूँ, और मेरी गाड़ी इतनी ज़्यादा बड़ी है भाई इसके अंदर गाय चली जाती है, तो पिग तो आराम से ही चले जाएंगे। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट हो चुका है ना, हाँ ठीक है, एक पिग तो ट्रांसपोर्ट कर दिया। अब बारी है भाई फीमेल है या फिर ये मेल है, ये है पता ही नहीं चल रहा भाई कौन है ये। ठीक है, ये है मेरी ऑटोमेटिक दूध निकालने वाली मशीन, इसको मैं रख देता हूँ पिक्स के बीच में, और मेरा ब्लू मोल्ड चीज़ ये रहा, तो इसको भी मैं रख देता हूँ यहाँ पे। अब अपनी गाड़ी को सीधा ले चलते भाई अपने रेंच। थोड़ा बहुत ना भाई ऑयल भी जमा हो गया होगा, लेकिन अभी पैसे की इतनी ज़रूरत नहीं, सारे के सारे काम हो तो रहे हमारे बिना पैसा खर्च किए। और देख लेता हूँ सोलह सत्रह लीटर तेल जमा हो चुका है, तो एक सौ सत्तर डॉलर मिल जाएंगे। नहीं यार ये चिंदीगिरी नहीं कर रहे भाई, अभी तो ज़्यादा पैसा कमाना है ना, एक हज़ार पचास अभी भी है मेरे पास, तो टेंशन नहीं है। और लोन बचा है मेरे ऊपर दो हज़ार डॉलर का, मतलब पाँच सौ डॉलर का लोन मैंने चुका दिया। बढ़िया बात है भाई, धीरे धीरे करके मैं सारा का सारा लोन चुका दूंगा। और देखो भाई BARN HOUSE कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है भाई, मतलब रेंच खेलो ना तो BARN HOUSE नहीं बनाए मज़ा नहीं आता भाई। BARN HOUSE finally हमने बना लिया। और अपने पिक्स को ना मैं ऐसा करता हूँ उतार देता हूँ सीधा अपने BARN HOUSE के अंदर, मतलब भाई ये ना यहाँ पे खुशी खुशी रहने वाले हैं। और ये वाला गेट भी हटा देता हूँ और दोनों के दोनों पिक्स को मैं उतार देता हूँ। ठीक है, और यार अपनी गाड़ी को कैसे उतारूंगा मैं, एक सेकंड एक सेकंड, गाड़ी को यार भाई दिक्कत हो गई, गाड़ी को निकालने के लिए मुझे ये गेट खोलने पड़ेंगे, और जैसे ही मैं गेट खोलूंगा ना भाई ये पिग यहाँ से भाग जाएंगे। मतलब भाई मुझे ना ये फिर से बंद करने पड़ेंगे, लेकिन ठीक है अब क्या कर सकते हैं भाई, करना तो पड़ेगा ही। तो सबसे पहले तो बैक गियर में गाड़ी ले चलते हैं बाहर। निकल गई निकल गई भाई, मैंने कितना ज़्यादा दिमाग लगाया भाई, मुझे यकीन नहीं हो रहा। ठीक है, और मेरा ब्लू मोल्ड चीज़ यही है। और एक सेकंड, कोई गेट तो नहीं खुला हुआ? वो वाला गेट लॉक है, ये वाला गेट भी लॉक है। ठीक है भाई, ये ना यहाँ से भागेंगे नहीं। और अब मैं सीधा अपनी गाड़ी को ले चलता हूँ अपनी चीज़ फैक्ट्री, और मैं अपनी गाड़ी को सीधा ले आया हूँ भाई चीज़ फैक्ट्री। ठीक है, ये इतनी बड़ी गाड़ी भाई फिर भी यहाँ पे आसानी से चढ़ गई, कितनी ज़्यादा बढ़िया बात है। और फिलहाल तो ये ब्लू मोल्ड चीज़ जो भी है इसको यहाँ पे रख देते हैं, और अपनी जो दूसरी वाली ऑटोमेटिक दूध निकालने वाली मशीन है ना भाई, उसको मैं यहाँ रख देता हूँ। ये ना बकरियों का दूध निकाला करेगी।
कहाँ रखूँ भाई इसको, मैं यहीं रख देता हूँ, यहाँ पे इसकी पूरी की पूरी रेंज होगी ना, ठीक है। और बकरी के दूध की कैन को यहाँ रख देता हूँ, ठीक है। शुरुआत में ना बकरी से ही कर देते हैं, बकरी के अंदर इसको हम इंस्टॉल कर देते हैं, ठीक है भाई। सारा का सारा दूध ये खींच डालेगी, ये देखो छः पॉइंट छः लीटर दूध हो चुका है। अब मुझे, चलो छोड़ो इसको नहीं निकाल रहा मैं, इस वाली कैन को भी मैं यहाँ रख देता हूँ, क्योंकि भाई इससे ना मैं गाय का दूध निकालूंगा। तो सबसे पहले ये गाय है या बैल, ये गाय है, ठीक है। ये भी भाई कम से कम चौदह लीटर दूध देगी और सात लीटर पहले से था ना इसके अंदर, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस लीटर नहीं इक्कीस लीटर हो जाएगा, ठीक है। और अब मैं लगा देता हूँ व्हाइट वाली गाय के अंदर भी, ठीक है। मेरे पास यार दूध की तो कोई कमी नहीं रहेगी भाई, ये देखो कितना ज़्यादा दूध हो जाएगा, इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस लीटर दूध हो चुका है भाई। मतलब इतना ज़्यादा दूध मेरे पास अभी तक नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ भाई इसी मशीन की बदौलत इतना ज़्यादा दूध हो जाता है। और यार एक तो भाई ये मशीन को इससे हटाना थोड़ा मुश्किल है, छोड़ो यार हटा देंगे बाद में। फिलहाल तो मैं चीज़ मेकिंग शुरू कर देता हूँ। इसके अंदर मुझे ऐड, अरे यार इसके अंदर ऑलरेडी चीज़ बना हुआ था भाई, तो इसको मैं हटा देता हूँ, इसको यहाँ पे सूखने के लिए लगा देते हैं। और मेरा दूध कहाँ है भाई, और मेरी दूध की कैन किधर गई? और एक सेकंड एक सेकंड भाई, गेम में ग्लिच हो गया क्या? मेरे दूध की कैन कहाँ गई? मैंने यहाँ से चीज़ उठाया, ठीक है, और दूध की कैन भाई कहाँ चलेगी? एक सेकंड, अपनी गाड़ी को ना यहाँ से मैं उतार लेता हूँ। और दूध की कैन भाई ये रही, ये रही, पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी, ठीक है। इसके अंदर मैं दूध ऐड कर लेता हूँ, इसके अंदर भी चीज़ बना हुआ है यार। पहले तो भाई सारे के सारे चीज़ निकाल लेनी चाहिए। इसके अंदर दूध ऐड, और इसके अंदर भी चीज़ है भाई, ठीक है यार, मतलब कितना ज़्यादा चीज़ मैंने बना रखा है। इसके अंदर भी ऐड। अब मेरा ब्लू मोल्ड किधर है? ये रहा, इसके अंदर मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। और इसको भी ऐड कर देता हूँ, इसको भी ऐड कर देता हूँ, और सबको ना भाई कुक होने के लिए रख देता हूँ, ठीक है। ये थोड़ी बहुत देर में कुक हो जाएंगे। इनके अंदर अंडे कितने हैं? अंडे भी खत्म हो चुके हैं। अंडे तो वैसे भी मिला नहीं पाता था, सिर्फ एक ही चीज़ मिला सकते हैं हम, या तो ब्लू मोल्ड मिला लो या फिर अंडे मिला लो, एक ही बात है। अब ब्लू मोल्ड वाला चीज़ ना भाई मैं इस वाले कंटेनर के अंदर रखने वाला हूँ, इसके अंदर सारा का सारा ब्लू मोल्ड चीज़ आ जाएगा। और ये वाला बन के तैयार हो चुका है, तो अब इसे सूखने के लिए रख देते हैं। जीरो परसेंट हंड्रेड परसेंट बहुत ज़्यादा टाइम है भाई ये पकेगा। मतलब ब्लू मोल्ड वाला जो चीज़ होता है ना भाई, उसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है, और इसका कलर भी भाई रेड के बजाय कुछ और ही होगा, जो कि भाई दिखने में काफ़ी सही लगेगा। फिलहाल ना एक हज़ार चौवन है मेरे पास। और एक सेकंड एक सेकंड भाई, मेरी बाल्टियाँ कहाँ हैं? बाल्टी लो, बाल्टी लो, मुझे ना पानी भी तो ले जाना भाई अपने पिग्स के लिए, वरना वो पिग्स मर जाएंगे प्यासे। और मेरे पास ना दो तीन बाल्टियाँ हैं, तो सारी की सारी बाल्टियों को मैं अपने कुएं से ही भर के अपनी गाड़ी के अंदर रख देता हूँ। यहाँ पे एक बाल्टी और है, इसको भी भर लेते हैं पानी से, क्योंकि दो ही पिग हैं तो भाई दो बाल्टी से काम चल ही जाना चाहिए उनका आराम से। और फीडर तो भाई मैंने ऑलरेडी उनके दो भर दिए हैं, तो फीडर की मुझे टेंशन नहीं लेनी। फिलहाल दो बाल्टी से ही काम चला लेंगे भाई, दो ही तो पिग हैं, दो कितना ही पानी पी जाएंगे वो बेचारे, छोटे छोटे से तो हैं ही। और कितने ज़्यादा यार ये मायूस से लग रहे हैं अभी, लेकिन कोई नहीं भाई, इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन कर दूंगा थोड़े बहुत दिनों में इनकी, इन्होंने सोची भी ना होगी। बाकी दो बाल्टियाँ इनके अंदर आ चुकी है, गेट खोल ले और गेट लगा ले भाई, वरना ये छूमंतर हो जाएंगे। और BARN HOUSE अंदर से कितना ज़्यादा यार ये मस्त लग रहा है, ठीक है। इसके अंदर मैं पानी मिला देता हूँ, सात लीटर पानी आ गया। बाल्टी को यहीं रख देते हैं और दूसरी वाली बाल्टी को भी इसके अंदर डाल देते हैं। चलो बढ़िया भाई, चौदह लीटर पानी आ चुका है। चौदह लीटर तो इतना ज़्यादा पानी होता है कि ये पेट फट जाएगा इनका, लेकिन ख़त्म नहीं होगा।
बाकी बाल्टियों का काम खत्म, मैं भी यहाँ से निकल लेता हूँ। अभी ना भाई आपको BARN HOUSE थोड़ा इनकम्प्लीट लग रहा होगा, लेकिन अभी ना भाई मुझे सही लग रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से मैं सोच रहा हूँ ना मुझे अभी बढ़िया लग रहा है ज़्यादा। बाकी भाई यहाँ पे काम खत्म हो चुका है ना, तो ठीक है बाल्टियों को मैं यहाँ से उतार के यही रख देता हूँ। और अब मैं जाने वाला हूँ सीधा भाई हार्डवेयर स्टोर, क्योंकि वहाँ से मुझे खरीदने हैं और भी ज़्यादा कुकर और भी ज़्यादा बर्तन, जिसमें मैं और भी ज़्यादा चीज़ बना पाऊंगा। क्योंकि चीज़ बनाना भाई हमारा प्राइमरी धंधा हो चुका है, सेकेंडरी धंधा हमारा तेल, क्योंकि उस पर हम इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते। वैसे पैसा तो भाई तेल से ज़्यादा आता है, लेकिन फिर भी चीज़ भाई हमारा प्राइमरी धंधा है। और ये देखो भाई मैं रेलिंग से नीचे ले आया गाड़ी को। अब मैं चलता हूँ सीधा हार्डवेयर स्टोर। एक तो भाई जब भी मैं इधर आता हूँ ना, ये हिरन की जो मूर्ति है ना सामने, इसको देख के इतना ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता हूँ मैं कि इधर हिरन है और इसको मैं मार दूं, लेकिन वो बेचारी मूर्ति निकलती है। और इस वाली गाड़ी को भाई एक तो छोटे मोटे काम में ले जाना अच्छा नहीं लगता मुझे। एक तो भाई ये फ्यूल बहुत ज़्यादा कंज्यूम करती है तो थोड़ा खर्चीली है, ऊपर से भाई ये मूर्ति नहीं है। तीन तो मैं बर्तन ऐड कर लेता हूँ और तीन मुझे कुकर ऐड करने हैं। वन टू थ्री, तीन कुकर ऐड हो चुके हैं। साथ ही भाई मुझे ना थोड़ा सा वाइट पेंट भी खरीदना था, क्योंकि मुझे अपने फेंसेस पे वाइट पेंट करना है। इसके अलावा मुझे कुछ और खरीदना है क्या? मेटल खरीदने के तो पैसे नहीं बचे यार, क्योंकि पाँच सौ तिहत्तर का तो ऑलरेडी बिल कट चुका है। तो ठीक है फिलहाल तो इतना ही चेकआउट कर लेता हूँ। चार सौ अस्सी डॉलर बचे मेरे पास अभी भी, तो भाई चार सौ अस्सी से तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। वाइट पेंट बनाने के लिए शायद सेचुरेशन अगर मैं डाउन कर दूँ, हाँ ठीक है, तो ये वाइट बन जाएगा। ऑल राइट, तो मुझे खरीदने हैं I think तीन डब्बे खरीद लेता हूँ, तीन डब्बे बहुत होंगे। ठीक है, तीनों के तीनों डब्बे मैंने परचेज कर लिए हैं। यहाँ से मुझे ये पिक करने हैं, ठीक है। और इनको भाई अपनी गाड़ी के अंदर भी लोड करना है। मतलब यार एक एक चीज़ को अपने हाथ से लोड करो, ये सबसे बड़ा सिरदर्द वाला काम है। और एक कुकर तो भाई मेरा ऑलरेडी ऊपर अपने आप ही जम चुका है, तो ठीक है इसको तो मैं ऊपर ही रख देता हूँ। सारे के सारे कुकर को तो मैं ऊपर ही जमा देता हूँ। यहाँ पे ना भाई ये एकदम सेफ रहेंगे। और मेरे तीन ना बीकर बर्तन जो भी बोलो इनको, इनको भी मैं यार मैंने तीन से ज़्यादा खरीद लिए भाई ये मैंने, अच्छा तीन ही है यार, मैं कितनी जल्दी पैनिक हो जाता हूँ भाई, मुझे लगा था मैं चार पांच खरीद लिया, लेकिन ये तीन ही है। ठीक है, इनको भी मैं रख देता हूँ यहाँ पे। मतलब यार ऊपर वाला जो मैंने सेक्शन बढ़ा लिया ना भाई, ये सबसे ज्यादा बढ़िया है। एक बर्तन आ जाएगा मेरा यहाँ पे। दो पेंट के डब्बे हैं, इनको भी मैं जल्दी से ले आता हूँ। चलो ठीक है भाई, सब कुछ लोड हो चुका है, अपनी गाड़ी स्टार्ट कर ली। लाल कलर में भाई ये गाड़ी कितनी ज्यादा तूफानी लग रही है, मतलब भाई मुझे तो भाई बहुत ज्यादा अच्छी लग रही है। और अगर आपको नहीं अच्छी लग रही तो भाई कमेंट कर देना, मैं वही कलर इसके ऊपर करवा लूंगा। I think yellow colour भी इसके ऊपर बहुत ज्यादा अच्छा लगने वाला है, या फिर ग्रीन कलर, येलो ग्रीन जो भी है। जब भाई हमारे पास बहुत ज़्यादा पैसा हो जाएगा ना तो हम एक गाड़ी और खरीद लेंगे ऐसी, क्योंकि ये वाली गाड़ी भी भाई मेरी वन ऑफ द फेवरेट है और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है भाई ये वाली गाड़ी। तो भाई मैं ना इसकी एक और कॉपी खरीद लूँगा। बाकी भाई इस बार ना हम ट्रक नहीं खरीदेंगे, क्योंकि ट्रक मैंने पिछली बार खरीदा था भाई, मुझे तो बिल्कुल यूज़फुल नहीं लगा वो, इतना ज़्यादा स्लो है और सामान भी आ जाता है उसके अंदर, लेकिन उससे बढ़िया भाई हम इसके पीछे ट्रॉली अटैच कर लें, वो ज़्यादा बढ़िया है। बाकी चीज़ फैक्ट्री का सामान आ चुका है ना, तो सारा का सारा सामान भाई हम यहीं पे अनलोड करने वाले हैं। सबसे पहले भाई हम अनलोड करेंगे कुकर।
और कुकर को तो भाई मैं यहीं पे लगा देता हूँ क्योंकि ये हमारी प्रॉपर चीज़ फैक्ट्री है, तो सारे के सारे बर्तन और कुकर भाई रेडी रहने चाहिए हर समय, क्योंकि अब भाई दूध की कोई कमी नहीं होने वाली, दूध इतना ज़्यादा होने वाला है अब, क्योंकि भाई बछड़े दे दिए हैं गाय ने, और जैसे जैसे भाई ये बड़े होंगे ना तो बहुत ज़्यादा भाई प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा फिर। लेकिन भाई अभी ना ये नहीं पता ये बछड़े मेल है या फिर फीमेल। अगर भाई मेल हुए ना तो सारे के सारे सपने टूट जाएंगे भाई, ये फीमेल ही होने चाहिए, तभी तो भाई ये दूध देंगे, वरना भाई कोई फ़ायदा नहीं है। तो ठीक है, ये लास्ट वाला बर्तन भी मेरा आ चुका है और यहाँ से भाई मैं बकरी का दूध लेता हूँ और यार बकरी का दूध खत्म हो चुका है, ठीक है बाद में निकाल लेंगे। फिलहाल तो इसके अंदर भी मैं ब्लू मोल्ड डाल दूँ क्या? आ, सिर्फ दो पैकेट ही बचे हैं तो ठीक है मिला देते हैं इसके अंदर। अभी ये वाला है, ठीक है, ये कुक होना शुरू हो चुका है। और गाय का दूध भी अब कितना बचा है, चौदह लीटर बचा है, तो एक और दो, ठीक है दो चीज़ और बन जाएंगे, तो इनको भी मैं फटाफट से डाल देता हूँ और कुकिंग भाई स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और ये ना भाई जब तक कुक हो रहे हैं मैं ऐसा करता हूँ अपने वाइट पेंट को ना फेंसिंग पे लगा देता हूँ अपने BARN HOUSE के। और पिग्स का भी हाल देख लेता हूँ भाई कैसा हो रहा है। वैसे ये मेल और फीमेल है ना बहुत जल्दी भाई ये पॉपुलेशन अपनी बढ़ा देंगे, मुझे पूरा यकीन है इनके ऊपर। बाकी भाई फेंसिंग के ऊपर वाइट कलर ही अच्छा लगता है, पहले मैंने ब्लैक किया था लेकिन मुझे वाइट कलर ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक है। और गेट को मैं दूसरा कलर कर दूंगा भाई, गेट को मैं लाल कर दूंगा जिससे ना भाई मुझे दूर से ही चमक जाएगा कि ये गेट है, ठीक है। लाल कलर I think है मेरे पास, लाल या फिर येलो, आ, लाल ही अच्छा लगेगा, तो ठीक है मैं लाल ही करने वाला हूँ। लाल लाल लाल, ये रहा लाल, ठीक है लाल कलर है भाई। मुझे लगा था भाई लाल कलर खत्म हो चुका है। और गेट को ही करूँगा सिर्फ, हाँ ठीक है गेट अच्छा लग रहा है भाई, अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है, हाँ थोड़ा डिफरेंट लग रहा है। आ, इससे ना भाई थोड़ा डिफरेंस हो चुका है क्रिएट, मतलब ये हमारा गेट है और आसपास फेंस है, ठीक है। इसको हम ऐसे रखेंगे और पेंट के डब्बों को भी हम ट्रॉली के अंदर रख देते हैं, मतलब भाई जो भी एक्स्ट्रा सामान होगा ना उसको हम अपनी ट्रॉली के अंदर ही रखते जाते हैं। ये हमारा स्लीपिंग बैग है, जल्दी से भाई गेम सेव कर लेते हैं क्योंकि भाई ये गेम ना कभी भी क्रैश हो जाता है, अजीब सा ही गेम है, ठीक है भाई। सारे के सारे काम हो चुके हैं। एक बार ना भाई मैं अपनी मुर्गियों के ऊपर भी नज़र मार के देख लूँ क्या मुर्गी हमारी क्या कर रही है, मुर्गियों को भी देख ही लेते हैं यार। मुर्गियों के ना थोड़े फूड के मैं और बढ़ा देता हूँ क्योंकि शायद ना इनकी पॉपुलेशन बढ़ सकती है, ठीक है। इनके अंदर कुछ नहीं करना, थोड़ी बहुत लकड़ियाँ मुझे लगानी है, ठीक है। पानी चार है और इसके अंदर पानी, यार पानी थोड़ा कम है, फूड की कमी नहीं है, पानी की थोड़ी बहुत कमी है। और भाई मैंने ना एक चीज़ ऑब्जर्व करी है, मुर्गियाँ थोड़ा ज़्यादा पानी पीती हैं और एनिमल्स के मुकाबले, ठीक है भाई। इनका काम हो चुका है। पेंट के डब्बे अभी भी रह गए हैं भाई। अब मुझे ना भाई बहुत जल्दी एक स्टोर रूम भी बनाना पड़ेगा जिसके अंदर ना भाई मैं अपना अतिरिक्त सामान रख दिया करूँगा। फिलहाल तो यार स्टोर रूम नहीं है तो मुझे अपना सामान चीज़ फैक्ट्री के अंदर ही रखना पड़ रहा है। और चीज़ फैक्ट्री भाई कितनी ज़्यादा शानदार है, मानना पड़ेगा। Twenty three percent, twenty two percent, धीरे धीरे भाई ये भी पक्के रेडी हो जाएगा, बढ़िया। फिलहाल तो मेरी गाड़ी यहाँ से निकल जाएगी क्या? आ, हाँ भाई निकल गई, ठीक है। और अब ना मैं क्या करने वाला हूँ आपको बता देता हूँ। ओ गाय का बछड़ा देखो भाई कितनी जल्दी बड़ा हो गया यार, ये पूरी गाय बन गई क्या? एक सेकेंड, ये गाय नहीं बनी यार अभी। इसको ना मैं ऐसा करता हूँ इसी के अंदर रहने देते हैं भाई, दो गाय की तो इसके अंदर जगह है। मैं ना अपने इस बैल को यहाँ से निकाल लेता हूँ, ठीक है। और बैल को मैं कहाँ रखूँ? बैल को मैं अपने BARN HOUSE में रख लूँ क्या पिग्स के साथ? आ, पिग्स के साथ ही रख लेते हैं बैल को हम, क्योंकि अभी ना इसकी ज़रूरत हमें इतनी ज़्यादा नहीं है।
जब ज़रूरत होगी ना हम इसको वापस निकाल लेंगे। ठीक है भाई, इसका काम हो चुका है ना, तो अपने बैल को यहाँ से मैं हटाई देता हूँ। अबे कहाँ भाग रहा भाई, कहाँ भाग रहा है बैल बुद्धि? आजा बेटा आजा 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 आजा, जल्दी आ जल्दी आ जल्दी आ, वरना पिग निकल जाएंगे। ठीक है तू यही रह जब तक। ऑल राइट, अब ना भाई मैं बकरे को भी ले आता हूँ, मतलब मेल जो बकरा होगा ना मैं उसको भी अपने इस पिग के बाहर ना उसमें ही रख देता हूँ, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता अभी और पॉपुलेशन बढ़ाए। लेकिन एक सेकंड एक सेकंड, बकरी बड़ी हो चुकी है क्या? ये क्या है? ये दोनों तो बकरे हैं और ये मेरी बकरी है यार। भाई इसने ना गड़बड़ कर दी। एक और मुझे बकरा मिल चुका है मेल, मतलब भाई मैं मेल बकरे का क्या करूंगा भाई, मुझे फीमेल बकरी चाहिए थी। अब इनको अलग करना ही पड़ेगा, तो तू आ जा इसके अंदर। और ये तो फिर से प्रेग्नेंट हो चुकी है ना, तो इस वाले बकरे को तो मैं इसी के साथ रहने देता हूँ, और इस वाले बकरे को मैं ऐसा करता हूँ मार के बेच ही देता हूँ भाई, इसका काम खत्म हो चुका है। मुझे ज़्यादा एनिमल्स रखने ही नहीं है भाई। अगर भाई मैं ज़्यादा एनिमल्स रखूंगा ना तो मुझे ज़्यादा इनको फूड खिलाना पड़ेगा, और मैं भाई ज़्यादा फूड इनको खिलाना नहीं चाहता, मेरा खर्चा बढ़ जाएगा। तो इस वाले बकरे को भाई मैं जा रहा हूँ बेचने, और इसको तो मैं जनरल स्टोर पर ही बेच दूंगा भाई, मैं नहीं जा रहा बर्गर शॉप पे, क्योंकि एक ही बकरा भाई कितना ज़्यादा महंगा चले जाएगा। और बारिश देखो, तूफान देखो भाई, मतलब बकरा बोल रहा है कि मुझे मत मार मत मार, लेकिन भाई मैं क्या करूँ अब, मैं तुझे छोड़ दूंगा खुला तो तू वैसे ही भूख प्यास से मर जाएगा, तो इससे बढ़िया मैं तुझे मार के बेच दूँ और अपना थोड़ा सा प्रॉफिट और कर लूँ। खत्म भाई, इसका बलिदान पूरा हो। इसके दो चार पाँच पीसेस मिले मुझे, और बेच के भी देख ही लेते हैं भाई कितना पैसा मिलने वाला है। और कहाँ पे है मेरा बकरा भाई, सेल में जाना है। और दो सौ डॉलर भाई, दो सौ डॉलर का बकरा जा चुका है। फिलहाल हो चुके हैं मेरे पास पाँच सौ इकसठ डॉलर। लेकिन यार मुझे नहीं लगता भाई मैं इस पैसे से कुछ कर पाऊंगा, मुझे भाई और भी ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ने वाली है। और भाई पैसा कमाने के लिए बहुत ज़्यादा काम ही करना पड़ेगा। अपनी ऑयल मशीनों को लगातार मुझे ऑन रखना पड़ेगा, पिक्स की पॉपुलेशन मुझे बहुत ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी, चीज़ फैक्ट्री को भी भाई मुझे लगातार चालू रखना पड़ेगा, मतलब भाई गाय और बकरियों और मुर्गियों से मुझे लगातार काम लेना पड़ेगा। और साथ ही भाई मैं सोच रहा हूँ अपना ना हनी बिजनेस में शुरू कर दूं। उसमें क्या करना होगा, मुझे मधुमक्खियां पालनी होंगी और शहद बना के भाई उनको ऊंचे दामों में बेचना पड़ेगा, जिससे मुझे तगड़ा प्रॉफिट होगा। साथ ही भाई हॉर्सेस को भी सस्ते में खरीद के महंगे में बेचना पड़ेगा उनको ट्रेंड करके। और इसके अलावा भी भाई हमें अपने रेंच को भी बहुत ज्यादा आगे ले जाना है, और ये सब काम करने में भाई बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है, और बहुत ज्यादा इसके औसम औसम ऐसे एपिसोड आने वाले हैं। और आपको भाई ये वाला एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और इस वीडियो को भाई लाइक जरूर कर देना। लाइक से ना भाई मुझे बहुत तगड़ी मोटिवेशन मिलती है। बाकी भाई अगले एपिसोड का थोड़ा सा वेट करना, मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।